दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको english grammar का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और मोस्ट डिमांडेड टॉपिक सिखाने जा रहा हूं, जिसका नाम है modals. दोस्तों, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को इस टॉपिक में दिक्कत आती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वे डायरेक्ट modals के यूजेस को सीखने लग जाते हैं, बिना ये जाने, बिना ये समझे कि modals असल में होते क्या हैं। तो अगर आप modals को अच्छे से समझना चाहते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो हमें ये समझना होगा कि ये modals एक्चुअल में होते क्या हैं और इसकी ज़रूरत क्यों है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि english grammar में कितने modals होते हैं और उनका यूज कैसे करना है। दोस्तों, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, तभी आप modals को अच्छे से समझ पाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, modals एक तरह के वर्ब्स होते हैं, इसीलिए इन्हें modal verbs भी कहा जाता है। और एक्चुअल में ये ऑक्सिलियरी वर्ब्स यानी कि हेल्पिंग वर्ब्स की कैटेगरी में आते हैं, इसीलिए इन्हें modal helping verbs या modal auxiliary verbs या सिंपली मॉडल ऑक्सिलियरीज भी कहते हैं। तो इन बातों से ये तो क्लियर है कि modals एक तरह के हेल्पिंग वर्ब्स यानी कि सहायक क्रियाएं हैं। और दोस्तों, अगर आपको वर्ब्स की बेसिक नॉलेज होगी तो आपको पता होगा कि english grammar में जितने भी वर्ब्स हैं उन्हें दो भागों में बांटा गया है। पहला मेन वर्ब यानी कि मुख्य क्रिया और दूसरा हेल्पिंग वर्ब यानी कि सहायक क्रिया। मेन वर्ब्स वे वर्ब्स होते हैं जो किसी भी सेंटेंस में मेन इंपॉर्टेंस रखते हैं। ये जनरली किसी न किसी काम के होने का बोध कराते हैं, जैसे खेलना, दौड़ना, खाना पीना एटसेट्रा। और हेल्पिंग वर्ब्स वे होते हैं जो कि मेन वर्ब्स की हेल्प करते हैं मेनली दो काम करने में। पहला, टेंसेस दिखाने में कि सेंटेंस किस टेंस में है, यानी कि काम किस समय में हो रहा है। और दूसरा, सब्जेक्ट का मूड दिखाने के लिए कि कर्ता का मूड क्या है, यानी कि उसकी मनः स्थिति क्या है, उसकी मनोभावना क्या है, क्या वह कोई सलाह देना चाहता है या कोई निवेदन करना चाहता है या कोई आदेश देना चाहता है या फिर अपनी कोई इच्छा जाहिर करना चाहता है या किसी बात की अनुमति लेना या देना चाहता है, वह आखिर कहना क्या चाहता है। दोस्तों, टेंसेस दिखाने के लिए तो main verb is, am, are, was, were, has, have, had जैसी हेल्पिंग वर्ब्स की मदद लेता है। जैसे he is going to school, वह स्कूल जा रहा है। यहाँ helping verb is main verb going की हेल्प कर रहा है प्रेजेंट टेंस दिखाने में। इससे हमें ये पता चलता है कि वर्तमान समय की बात हो रही है। लेकिन अगर हमें भूतकाल यानी कि पास्ट टेंस की बात करनी हो कि वह स्कूल जा रहा था, तो पास्ट टेंस को दिखाने के लिए अब मेन वर्ब गोइंग हेल्प लेगा हेल्पिंग वर्ब वाज की, और हमारा सेंटेंस हो जाएगा he was going to school. लेकिन सब्जेक्ट के मूड को दिखाने के लिए हम इन हेल्पिंग वर्ब्स का यूज नहीं करते हैं। सब्जेक्ट के मूड को दिखाने के लिए हम अलग तरह के हेल्पिंग वर्ब्स का यूज करते हैं और इन्हें ही हम modals कहते हैं। जी हाँ, modal verbs बना ही है मूड या मोड वर्ड से, जिसका मतलब है मनोदशा यानी कि स्टेट ऑफ माइंड और फीलिंग। और आप इसकी स्पेलिंग पे भी ध्यान दीजिए कि ये एम ओ डी ई एल वाली मॉडल नहीं है जिसका कि मतलब होता है नमूना।
इसकी स्पेलिंग है M O D A L modal, और ये मेन वर्ब की हेल्प करता है सेंटेंस के मूड को दिखाने में। जैसे you play cricket, तुम क्रिकेट खेलते हो, ये एक सिंपल सा सेंटेंस है। अब अगर मुझे कोई एडवाइस यानी कि सलाह देनी हो कि तुम्हें क्रिकेट खेलना चाहिए, तो अब मेन वर्ब प्ले एक मॉडल हेल्पिंग वर्ब शुड की हेल्प लेगा और हमारा सेंटेंस हो जाएगा you should play cricket. दोस्तों, किसी भी हेल्पिंग वर्ब को मेन वर्ब के पहले रखा जाता है, इसीलिए यहाँ मॉडल हेल्पिंग वर्ब शुड को मेन वर्ब प्ले के पहले रखा गया है। इसी तरह अगर मुझे किसी की एबिलिटी यानी कि काबिलियत बतानी हो कि तुम क्रिकेट खेल सकते हो, तुम में क्रिकेट खेलने की काबिलियत है, तो अब मेन वर्ब प्ले एक अलग मॉडल हेल्पिंग वर्ब कैन की हेल्प लेगा, क्योंकि काबिलियत को दिखाने के लिए हम कैन का यूज करते हैं। इसीलिए हमारा सेंटेंस हो जाएगा you can play cricket. दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं कि सिर्फ मॉडल वर्ब के चेंज करने से हमारे पूरे सेंटेंस का मूड ही चेंज हो गया है, पूरे सेंटेंस का मतलब ही बदल गया है। पहले वाले सेंटेंस में हम एक एडवाइस यानी कि सलाह दे रहे थे, लेकिन दूसरे वाले सेंटेंस से हमें एबिलिटी यानी कि काबिलियत का पता चलता है। उसी तरह अगर मैं कहूँ यू विल प्ले क्रिकेट, तो इससे हमें एक ऑर्डर या कमांड यानी कि आदेश का पता चलता है कि तुम क्रिकेट खेलोगे। दोस्तों, शैल और विल हालांकि फ्यूचर टेंस दिखाते हैं, लेकिन फिर भी इन्हें modals के अंतर्गत रखा जाता है, क्योंकि इनसे विलिंगनेस यानी कि इच्छा या ऑर्डर यानी कि आदेश जैसे मूड का भी बोध होता है। दोस्तों, modals की कुल संख्या तेरह है। ये हैं shall, will, should, would, can, could, may, might, must, ought to, use to, need और Dare. और ये मॉडल हेल्पिंग वर्ब्स सेंटेंस में मेन वर्ब की हेल्प करते हैं सेंटेंस के मूड को दिखाने में। और ये मूड मुख्यतः दस तरह के हो सकते हैं। जैसे ये वर्ब्स किसी सेंटेंस में एबिलिटी यानी कि योग्यता या काबिलियत को शो कर सकते हैं, परमिशन यानी कि अनुमति लेने या देने के लिए यूज किए जा सकते हैं, ये एक रिक्वेस्ट यानी कि निवेदन को शो कर सकते हैं, ये किसी ऑफर यानी कि प्रस्ताव या इनविटेशन यानी कि आमंत्रण को शो कर सकते हैं, ये एडवाइस या सजेशन यानी कि सलाह देने के काम में लाए जा सकते हैं। इनकी मदद से हम किसी को कमांड या ऑर्डर यानी कि आदेश या आज्ञा दे सकते हैं। इन्हें हम अपनी विलिंगनेस यानी कि इच्छा या तत्परता को व्यक्त करने के काम में ला सकते हैं। इनसे किसी चीज की पॉसिबिलिटी या चांस यानी कि संभावना का पता चल सकता है। इन्हें किसी को विश या ब्लेस करने यानी कि आशीर्वाद देने अथवा कर्श यानी कि अभिशाप देने के काम में भी लाया जा सकता है। और इनमें से कुछ modals को हम अनरियल कंडीशन या सिचुएशन यानी कि काल्पनिक परिस्थिति को व्यक्त करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। दोस्तों, modals के यूजेस को सीखने से पहले हम इसके कुछ स्पेशल प्रॉपर्टीज यानी कि विशेषताओं को देख लेते हैं जो इन्हें और दूसरे वर्ब से अलग बनाता है। इन्हें हम मॉडल वर्ब्स के रूल्स भी कह सकते हैं। रूल नंबर वन, मॉडल वर्ब का प्रयोग कभी भी मेन वर्ब के रूप में नहीं होता है। इनका प्रयोग हमेशा हेल्पिंग वर्ब के रूप में मेन वर्ब के साथ होता है। ये अकेले नहीं आ सकते। जैसे is M R जैसे वर्ब्स हेल्पिंग वर्ब्स के रूप में भी आ सकते हैं और मेन वर्ब्स के रूप में भी। जैसे he is going to hospital, वह अस्पताल जा रहा है। यहाँ गोइंग मेन वर्ब है और is helping verb. लेकिन he is ill, वह बीमार है। इस सेंटेंस में सिर्फ एक ही वर्ब है, इज, और यही मेन वर्ब का काम कर रहा है। लेकिन मॉडल वर्ब्स के केस में ऐसा नहीं हो सकता। जैसे I will use some money, ये सेंटेंस रॉन्ग है और इसकी कोई मीनिंग नहीं है क्योंकि modals do not convey a meaning on their own. Modals अपने आप में अकेले कोई अर्थ नहीं रखते। इसकी मीनिंग को पूरी करने के लिए इसके साथ किसी न किसी मेन वर्ब का होना जरूरी है। जैसे I will lend you some money, ये सेंटेंस करेक्ट है और इसकी मीनिंग है मैं तुम्हें कुछ रुपये उधार दूंगा। उसी तरह I can hundred kilos, ये सेंटेंस रॉन्ग है। I can lift hundred kilos, मैं सौ किलो उठा सकता हूँ, ये सेंटेंस करेक्ट है। लेकिन दोस्तों इस रूल के तीन एक्सेप्शंस यानी कि अपवाद भी हैं, यूज टू, नीड और डेयर। यूज टू का प्रयोग मॉडल हेल्पिंग वर्ब और एडजेक्टिव दोनों ही रूपों में किया जा सकता है। वहीं नीड और डेयर ऐसे दो मॉडल्स हैं जो मेन वर्ब्स के रूप में भी आ सकते हैं, इसीलिए इन मॉडल्स को मार्जिनल मॉडल वर्ब्स भी कहा जाता है। इसकी चर्चा विस्तार से हम बाद में करेंगे, फिलहाल बढ़ते हैं मॉडल्स के नेक्स्ट रूल की तरफ। रूल नंबर टू, मॉडल्स के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है। A modal always takes the root form of the verb, या दूसरे शब्दों में कहें तो after modals we use the infinitive without to of the verb, यानी कि मॉडल्स के बाद हम मेन वर्ब की इन्फिनेटिव फॉर्म का यूज करते हैं विदाउट टू, यानी कि टू के बगैर। जैसे is M R has have जैसे हेल्पिंग वर्ब्स के बाद मेन वर्ब की कोई भी फॉर्म आ सकती है। जैसे I am driving the car, मैं कार चला रहा हूँ। I am to drive the car, मैं कार चलाने वाला हूँ। I have to drive the car, मुझे कार चलाना है। I have driven the car, मैं कार चला चुका हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं कि हेल्पिंग वर्ब एम या हैव के बाद मेन वर्ब ड्राइव की डिफरेंट वर्ब फॉर्म्स यूज की गई हैं, लेकिन मॉडल हेल्पिंग वर्ब्स के केस में ऐसा नहीं होता। इनके बाद हम हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही यूज करते हैं टू के बगैर। जैसे I can drive the car, मैं कार चला सकता हूँ, ना कि I can to drive the car या I can driving the car या I can driven the car, ऐसा नहीं हो सकता। उसी तरह you should go now, तुम्हें अब जाना चाहिए, ना कि you should to go now या you should going now या you should gone now, ये सेंटेंसेस गलत हैं। लेकिन दोस्तों इस रूल के भी दो एक्सेप्शंस हैं, ऑट और यूज्ड। इनके बाद आने वाले मेन वर्ब्स के पहले हमेशा टू लगाया जाता है, इसीलिए इन दो मॉडल वर्ब्स को हम ऑट टू और यूज टू के रूप में निर्देशित करते हैं। जैसे we ought to help the poor, हमें गरीबों की मदद करनी चाहिए, न कि we ought help the poor.
I use to run five kilometres daily, मैं रोज़ पाँच किलोमीटर दौड़ा करता था, ये सही सेंटेंस है, ना कि I used run five kilometres daily. Rule number three, modal verb अपने फॉर्म को कभी भी सब्जेक्ट के नंबर या पर्सन के अनुसार नहीं बदलता है, इसका रूप अपरिवर्तित रहता है। Modals do not change their form with number और पर्सन ऑफ द सब्जेक्ट, इसीलिए इनके S, V one, V two, V three या वी आई एन जी फॉर्म नहीं होते। इसीलिए कैंस, कैंड, कैनिंग या शुड्स, शुडेड, शुडिंग इस तरह के वर्ड्स पॉसिबल नहीं हैं। इसलिए जैसे हम सब्जेक्ट के थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर में रहने से नॉर्मल वर्ब में एस या ई एस लगाते हैं, जैसे ही गोज टू स्कूल, ऐसा हम मॉडल वर्ब्स के साथ नहीं कर सकते। जैसे हम ही कैंस डू इट नहीं लिख सकते हैं, हमें लिखना होगा he can do it. Rule number four, दो मॉडल वर्ब्स का एक साथ प्रयोग नहीं होता है। जैसे he should must go now, ये एक रॉन्ग सेंटेंस है, लेकिन दो modals का प्रयोग एक कंजंक्शन से जोड़कर किया जा सकता है, जैसे he should and must go now, ये एक करेक्ट सेंटेंस है। Rule number five, modal verbs वाले इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस या नेगेटिव सेंटेंसेस या क्वेश्चन टैग्स या शॉर्ट आंसर को बनाने के लिए हम helping verbs do does did का यूज नहीं करते हैं। जैसे यू कैन स्विम, इसका नेगेटिव सेंटेंस होगा यू कैन नॉट स्विम, न कि you do not can swim, और इंट्रोगेटिव सेंटेंस होगा कैन यू स्विम, न कि डू यू कैन स्विम। उसी तरह क्वेश्चन टैग होगा you can not swim, can you, और शॉर्ट आंसर हो सकता है यस आई कैन या नो आई कांट। तो दोस्तों ये थे मॉडल वर्ब्स के रूल्स। अब हम मॉडल वर्ब्स के यूजेस को देखेंगे। तो चलिए एक एक करके अब हम देखते हैं कि सेंटेंस के किस किस मूड में हम कौन कौन से मॉडल वर्ब्स का यूज करते हैं और कैसे करते हैं। सबसे पहले हम एबिलिटी, पावर या कैपेसिटी यानी कि योग्यता, काबिलियत, शक्ति या क्षमता दिखाने वाले modals की बात करते हैं। दोस्तों इसके लिए हम कैन का यूज करते हैं और पास्ट की जनरल एबिलिटी को दिखाने के लिए कुड का यूज करते हैं, और इनके नेगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए हम कैन नॉट और कुड नॉट का यूज करते हैं। यहाँ ध्यान दीजिए कि कैन और नॉट को एक साथ लिखा जाता है, कैन और नॉट को अलग अलग लिखना एक ग्रामेटिकल मिस्टेक है, लेकिन कुड के साथ या किसी और modals के साथ ऐसी बात नहीं है, उनके साथ हम नॉट का यूज अलग से करते हैं। हाँ, आप इसे सिंपली कांट भी लिख सकते हैं और कुड नॉट को कुडंट भी लिख सकते हैं। चलिए अब हम कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। He can understand English but he can't speak it. वह अंग्रेजी समझ सकता है लेकिन वह इसे बोल नहीं सकता, यानी कि उसमें अंग्रेजी समझने की काबिलियत तो है लेकिन अंग्रेजी बोलने की काबिलियत नहीं है। कैन यू स्पीक इंग्लिश, क्या तुम अंग्रेजी बोल सकते हो? The blind can not see, अंधे देख नहीं सकते। I can lift this box, मैं इस बक्से को उठा सकता हूं, मतलब मेरे अंदर इस बक्से को उठाने की शक्ति है या क्षमता है।
Our team could not win the match, हमारी टीम मैच नहीं जीत सकी। ये एक एबिलिटी इन पास्ट को शो करता है, भूतकाल में क्षमता। I could lift hundred kilos when I was young, मैं सौ किलो उठा सकता था जब मैं जवान था। ये एक typical behavioural ability in past को शो करता है कि जब कोई ऐसा था तो ऐसा कर सकने की क्षमता रखता था। चलिए अब हम देखते हैं कि परमिशन यानी कि अनुमति लेने या देने के लिए हम कौन-कौन से modals का यूज करते हैं और कैसे करते हैं। दोस्तों इसके लिए हम can, could, मे और माइट का यूज करते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक ही मॉडल वर्ब का यूज हम डिफरेंट मूड्स को दिखाने में कर सकते हैं। जैसे कैन या कुड का यूज हम एबिलिटी को दिखाने के लिए कर सकते हैं, तो इसका यूज हम परमिशन लेने या देने के लिए भी कर सकते हैं। जैसे can I use your pen, क्या मैं आपकी कलम यूज कर सकता हूँ। यहाँ एक परमिशन ली जा रही है। You can go now, तुम अब जा सकते हो, यहाँ एक परमिशन दी जा रही है। Can I ask you something, क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ। Could I ask you something, दोस्तों इस सेंटेंस का भी मतलब है क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ। यहाँ कुड का पास्ट टेंस से कोई रिलेशन नहीं है। यहाँ कुड का यूज इस सेंटेंस को कैन वाले सेंटेंस से थोड़ा ज्यादा पोलाइट यानी कि नम्र बना दे रहा है। ऐसे सेंटेंसेस में कुड के यूज से पोलाइटनेस यानी कि विनम्रता या आदर का भाव व्यक्त होता है। लेकिन दोस्तों परमिशन लेने या देने के लिए कैन या कुड का यूज इनफॉर्मल मैनर में किया जाता है, यानी कि दोस्तों यारों के साथ या सगे संबंधियों के साथ। लेकिन फॉर्मल मैनर में यानी कि स्कूल में, कॉलेज में, ऑफिस में या एल्डर्स यानी कि बड़ों से परमिशन लेने के लिए हम मे का यूज करते हैं। जैसे क्या मैं अंदर आ सकता हूं सर, इसकी इंग्लिश होगी may I come in sir. दोस्तों परमिशन लेने के लिए हम माइट का यूज भी करते हैं, लेकिन इसका यूज तब किया जाता है जब परमिशन लेने में थोड़ी हिचकिचाहट या झिझक यानी कि हेजिटेशन हो, जब हमें लगता है कि इसका जवाब हमें न में मिल सकता है। जैसे क्या मैं यहाँ सिगरेट पी सकता हूँ, might I smoke in here. यहाँ माइट के यूज से थोड़ी हिचकिचाहट का बोध हो रहा है कि क्या पता मुझे परमिशन मिलेगी कि नहीं मिलेगी, इसीलिए ऐसे सेंटेंसेस में माइट में से थोड़ा मोर हेजिटेंट और लेस पॉजिटिव है। चलिए अब हम देखते हैं कि रिक्वेस्ट यानी कि निवेदन के लिए हम कौन-कौन से modals का यूज करते हैं और कैसे करते हैं। दोस्तों इसके लिए हम can, could, will, would, may और माइट का यूज करते हैं। जैसे can you lend me some money, क्या आप मुझे कुछ रुपये उधार दे सकते हैं। Can you help me, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो। दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि कैन का यूज यहाँ एबिलिटी दिखाने के लिए या परमिशन लेने के लिए नहीं किया गया है, बल्कि एक रिक्वेस्ट के लिए किया गया है। उसी तरह could I have a glass of water, क्या मुझे एक गिलास पानी मिल सकता है। यहाँ कुड का यूज कैन की अपेक्षा मोर पोलाइट रिक्वेस्ट यानी कि ज्यादा विनम्र अनुरोध के लिए किया गया है। दोस्तों रिक्वेस्ट करने के लिए कैन और कुड का यूज हम इनफॉर्मल मैनर में करते हैं। फॉर्मल मैनर में रिक्वेस्ट करने के लिए हम विल का यूज करते हैं। जैसे will you shut the door please, क्या आप कृपया दरवाजा बंद कर देंगे। ये एक फॉर्मल रिक्वेस्ट है।
Would you please accompany me to the hospital, क्या आप अस्पताल तक मेरे साथ चलेंगे कृपया। दोस्तों यहाँ वुड के यूज से विल की अपेक्षा मोर पोलाइटनेस यानी कि ज़्यादा विनम्रता झलकती है, लेकिन इसके पोलाइटनेस का लेवल कुड से थोड़ा कम होता है। दोस्तों आपने कई बार रेलवे स्टेशंस पर अनाउंसमेंट होते हुए सुना होगा, may I have your attention please, जिसका मतलब है कृपया मेरी ओर ध्यान दीजिए। यहाँ मे का यूज सम्मान के साथ निवेदन करने के लिए किया गया है, रिक्वेस्ट विद रिस्पेक्ट। अब अगर मुझे कोई ऐसी रिक्वेस्ट करनी हो जिसमें मुझे थोड़ी हिचकिचाहट यानी कि हेजिटेशन हो, जिसमें हाँ की गुंजाइश कम लगे, तो वहाँ हम माइट का यूज़ करते हैं। जैसे might you do me a favour, क्या आप मुझ पर एक एहसान करेंगे। चलिए अब हम देखते हैं कि किसी को ऑफर यानी कि प्रस्ताव या इनविटेशन यानी कि आमंत्रण देने के लिए हम कौन-कौन से modals का यूज़ करते हैं। दोस्तों इसके लिए हम will, would और कैन का यूज़ करते हैं। जैसे will you be my partner in this business. यहाँ बिजनेस में पार्टनर बनने के लिए किसी को इनविटेशन दी जा रही है, किसी को ऑफर दिया जा रहा है कि क्या तुम मेरे बिजनेस में मेरे पार्टनर बनोगे। उसी तरह would you like to have some coffee, क्या आप कॉफ़ी लेना पसंद करेंगे। यहाँ किसी को कॉफ़ी ऑफर की जा रही है। दोस्तों यहाँ वुड का यूज़ मोर पोलाइट ऑफर को दर्शा रहा है। Can I help you, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। यहाँ किसी को अपनी हेल्प ऑफर की जा रही है। चलिए अब हम देखते हैं कि किसी को एडवाइस या सजेशन यानी कि सलाह देने के लिए हम कौन-कौन से modals का यूज़ करते हैं। दोस्तों इसके लिए हम शुड, ऑट टू और मस्ट का यूज़ करते हैं। जैसे you should learn English, तुम्हें अंग्रेजी सीखनी चाहिए। You should not consume alcohol, आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों शुड से जनरल एडवाइस का पता चलता है, इसमें कोई कंपल्सन यानी कि अनिवार्यता नहीं होती, आप सलाह को माने या ना माने आपकी मर्जी। लेकिन ऐसे सलाह जिसमें अनिवार्यता होती है, कंपल्सन होती है, जिन्हें जरूर माना जाना चाहिए, उनमें मस्ट का यूज होता है। जैसे you must learn modal verbs if you want to improve your English grammar, आपको modal verbs जरूर सीखनी चाहिए अगर आप अपनी english grammar को बेहतर बनाना चाहते हैं। दोस्तों अगर हमें किसी को मोरल एडवाइस यानी कि नैतिक सलाह देनी हो जिसमें कोई कर्तव्य या सदाचार छुपा होता है, तो वहां हम ऑट टू का यूज करते हैं। जैसे हमें अपने देश की सेवा करनी चाहिए, we ought to serve our country. तुम्हें अपने माँ बाप का ख्याल रखना चाहिए, you ought to take care of your parents. चलिए अब हम देखते हैं कि किसी को कमांड या ऑर्डर यानी कि आदेश या आज्ञा देने के लिए हम कौन-कौन से modals का यूज करते हैं। दोस्तों इसके लिए हम शैल, विल और मस्ट का यूज करते हैं। जैसे you shall go to the market at once, तुम तुरंत बाजार जाओगे। दोस्तों ये एक ऑर्डर है। उसी तरह you will reach home before nine P M, तुम नौ बजे से पहले घर पहुंच जाओगे। दोस्तों ये भी एक कमांड या ऑर्डर है। उसी तरह students must come in uniform, विद्यार्थियों को यूनिफॉर्म में जरूर आना होगा, ये भी एक कमांड या ऑर्डर है। चलिए अब हम देखते हैं कि किसी की विलिंगनेस यानी कि इच्छा या तत्परता को व्यक्त करने के लिए हम कौन-कौन से modals का यूज करते हैं। दोस्तों इसके लिए हम शैल, विल और वुड का यूज करते हैं।
दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ट्रेडिशनल english grammar के अनुसार शैल और विल में से फर्स्ट पर्सन यानी कि आई और वी के साथ शैल का यूज किया जाता है और बाकी सब्जेक्ट्स के साथ विल का यूज किया जाता है। लेकिन मॉडर्न english grammar के अनुसार अब सभी सब्जेक्ट्स के साथ विल का यूज हो सकता है। आइए अब कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। We shall go to the party tonight. हम लोग आज पार्टी में जाएंगे। यहाँ शैल हम लोगों की एक विलिंगनेस यानी कि इच्छा को दिखाता है। I will buy a car in future. मैं भविष्य में एक कार खरीदूंगा। I would try my best to help you. मैं आपकी मदद करने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों, यहाँ विल के बजाय वुड का यूज इस सेंटेंस को थोड़ा पोलाइट बना देता है। I would like to thank Mister Verma. मैं मिस्टर वर्मा को धन्यवाद देना चाहूंगा। चलिए अब हम देखते हैं कि किसी बात की पॉसिबिलिटी या प्रोबेबिलिटी या चांस यानी कि संभावना को दिखाने के लिए हम कौन-कौन से modals का यूज करते हैं। दोस्तों, इसके लिए may, might, can, could, should, ought to, would और मस्ट जैसे modals का यूज किया जा सकता है। यानी कि कुछ को छोड़कर लगभग सारे modals का यूज किया जा सकता है। जैसे the clouds are dark, it may rain today. बादल काले हैं, आज बारिश हो सकती है। दोस्तों, यहाँ मे के यूज से हमें पता चलता है कि बारिश होने की संभावना लगभग 50% है। This cloth might be expensive. यह कपड़ा कीमती हो सकता है। दोस्तों, यहाँ माइट का यूज लगभग 30% चांस को दिखाता है। माइट मे की अपेक्षा लेस पॉसिबिलिटी को दिखाता है। दोस्तों, मे और माइट दोनों का ही यूज फॉर्मल मैनर में किया जाता है, लेकिन इनफॉर्मल मैनर में हम संभावना को दिखाने के लिए कैन या कुड का यूज करते हैं। जैसे we can go for a picnic tomorrow. हम लोग कल पिकनिक पर जा सकते हैं। यहाँ कैन का यूज इनफॉर्मल मैनर में किया गया है और इससे थोड़ी अधिक संभावना का बोध होता है। दोस्तों, थ्योरेटिकल पॉसिबिलिटी यानी कि सैद्धांतिक संभावना के लिए भी हम कैन का यूज करते हैं। जैसे we can serve our society better. हम अपने समाज की बेहतर सेवा कर सकते हैं। दोस्तों, कुड का यूज हम रिमोट पॉसिबिलिटी यानी कि दूरस्थ संभावना के लिए करते हैं जिसकी संभावना बहुत कम हो। जैसे they have agreed but they could change their minds. वे लोग राजी हो गए हैं लेकिन वे अपने मन बदल सकते हैं। दोस्तों, कुड लगभग माइट के इक्विवेलेंट है, लेकिन माइट का यूज फॉर्मल मैनर में किया जाता है और कुड का यूज इनफॉर्मल मैनर में किया जाता है। He should be at home at this time. वह इस समय घर पर होना चाहिए। दोस्तों, यहाँ शुड से हमें एक पॉसिबिलिटी का पता चलता है। Rohit ought to be here soon. He left office at seven o'clock. Rohit को जल्द ही यहाँ पर होना चाहिए, वह ऑफिस 7 बजे ही छोड़ चुका है। दोस्तों, यहाँ ऑट टू का यूज शुड के सिमिलर वे में किया गया है, लेकिन ये थोड़ा लेस कॉमन है। He would be sleeping at this time. वह इस समय सो रहा होगा। दोस्तों, यहाँ वुड का यूज एक गेस या प्रिज्यूम्सन यानी कि अनुमान के लिए किया गया है। दोस्तों, स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी यानी कि प्रबल संभावना के लिए हम मस्ट का यूज करते हैं। जैसे he must be sleeping in his room. वह जरूर अपने कमरे में सो रहा होगा। चलिए अब हम देखते हैं कि विश, प्रे या ब्लेस यानी कि मनोकामना, प्रार्थना या आशीर्वाद के लिए या फिर किसी कर्श यानी कि अभिशाप देने के लिए हम किस मॉडल वर्ब का यूज करते हैं।
दोस्तों, इसके लिए हम मे का यूज करते हैं, जैसे may God grant you success, भगवान आपको सफलता दे। मे यू लिव लॉन्ग, आप लंबी उम्र जिए। दोस्तों, इन दोनों सेंटेंसेस में मे का यूज प्रार्थना करने या आशीर्वाद देने के लिए किया गया है, लेकिन मे का यूज हम कर्स यानी कि अभिशाप देने के लिए भी कर सकते हैं, जैसे may you die of cholera, तुम हैजा से मर जाओ। तो दोस्तों फाइनली आइए अब हम देखते हैं कि किसी अनरियल कंडीशन या सिचुएशन यानी कि किसी अवास्तविक या काल्पनिक परिस्थिति वाले सेंटेंस में हम कौन-कौन से modals का यूज करते हैं। दोस्तों, कंडीशनल सेंटेंसेस के सब्जंक्टिव मूड में अनरियल कंडीशंस में हम कुड या वुड का यूज करते हैं, जैसे if I had wings I could fly in the sky, अगर मेरे पास पंख होते तो मैं आकाश में उड़ सकता। If I had money I would build a hospital, अगर मेरे पास रुपये होते तो मैं अस्पताल बनाता। If I were you I would not do that, अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैंने ऐसा नहीं किया होता। तो दोस्तों आई होप कि आपको अब modals काफ़ी हद तक समझ आ गए होंगे और आपके काफ़ी सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट या कंफ्यूजन हो तो आप बेझिझक नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों फ्यूचर में मैं इन सभी modal verbs पर separate separate video lectures upload करूंगा। फिलहाल आपको ये वीडियो लेक्चर कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और इस वीडियो को उन लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो इंग्लिश सीखना चाहते हों। और अगर आप English Highway चैनल पर नए हैं तो आने वाले वीडियो लेक्चर्स के नोटिफिकेशंस पाने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस को जरूर ऑन कर लें। तो guys see you in the next video lecture, तब तक के लिए गुड बाय।